हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका helloscholar में। बैंकों के Privatization पर हमारी Finance Minister Nirmala Sitharaman जी ने एक बहुत बड़ा बयान दिया है। Privatization की बात होती है 2021 में। 2021 का जब बजट लॉन्च किया जाता है तब हमारी Finance Minister कहती हैं उस बजट में था कि हम कुछ बैंकों को प्राइवेटाइज करेंगे, Privatization ऑफ बैंक्स होगा। हमने बहुत सारा कंपनीज जो है हमने देखी, जो हम गवर्नमेंट कंपनीज थी उनको भी प्राइवेटाइज किया गया। लेकिन फिर कुछ टाइम के बाद क्या हुआ कि उस, उस पर उनका कोई टिप्पणी या फिर कोई बयान नहीं आता है, वो कुछ नहीं कहती उसके ऊपर, इस टॉपिक के ऊपर। तो लोगों को लगता है कि नहीं होगा, लोगों को लगता है कि कुछ लोगों को लगता है कि नहीं Privatization होगा, कुछ लोगों को लगता है कि Privatization होगा बट हो सकता है कि बहुत टाइम बाद हो। लेकिन 29 मई यानी कल के दिन Nirmala Sitharaman जी ने ये कंफर्म कर दिया, ये स्टेटमेंट दे दी कि जो बैंकों का Privatization है जिस हिसाब से schedule किया गया था Privatization उसी हिसाब से होगा। They will go on as per the schedule, उसमें कोई भी बदलाव नहीं करे गए हैं। एट प्रेजेंट अभी इस टाइम पर इंडिया के पास 12 public sector bank हैं, जिसमें कि एसबीआई है, पीएनबी है, बैंक ऑफ बड़ौदा है, कैनरा बैंक है, यूनियन बैंक है, बैंक ऑफ इंडिया है, इंडियन बैंक है, सीबीआई है, सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया जिसे कहते हैं, इंडियन ओवरसीज़ बैंक है, यूको बैंक है, bank of Maharashtra bank, Punjab and Sind bank. तो ये कुछ हमारे public sector banks हैं। 2021 में आईडीबीआई बैंक, आईडीबीआई बैंक और दो अदर बैंकों के साथ एक जनरल इंश्योरेंस कंपनी को प्राइवेटाइज करने की बात करी गई थी। अगर कोई भी बैंक, मतलब अगर हम Privatization करना चाहते हैं, बैंकों का अगर हम Privatization करना चाहते हैं तो हमें लेजिस्लेटिव अमेंडमेंट्स, जिसको कि हम संशोधन कहते हैं, वो करना पड़ेगा हमारे कानून में, हमारे संविधान में। तो उन्होंने कहा था कि अमेंडमेंट सेशन जब होगा, अमेंडमेंट पहले किया जाएगा, उसके बाद ही बैंकों का Privatization पॉसिबल है। पिछले साल, पिछले साल का अगर हम प्रॉफिट देखते हैं तो देखते हैं कि सबसे ज़्यादा प्रॉफिट जो है वो एसबीआई कमाती है, अराउंड 31,676 करोड़ रुपीस का। और देखा जाता है कि जो सारे बैंक हैं, public sector banks हैं, वो सब प्रॉफिट की ओर बढ़ रहे हैं। 2018-19 तक तो ऐसी सिचुएशन थी कि बहुत सारे बैंक जो हैं वो लॉस में जा रहे थे, बट सेव एटीन नाइनटीन के बाद देखा जाता है कि, और फिर लास्ट ईयर तो हमने देखा कि काफ़ी सारे बैंकों ने अच्छा खासा प्रॉफिट कमाया। 2021 में नीति आयोग ने रेकमेंड किया था कि सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया और इंडियन ओवरसीज़ बैंक को प्राइवेटाइज कर देना चाहिए, लेकिन क्योंकि बहुत सारे बैंक जो थे वो प्रॉफिट में जाने लगे, बहुत सारे बैंकों ने प्रॉफिट कमाया, तो एक कमेटी बनाई जाएगी जो कि डिसाइड करेगी कि किस तरीके से और कितने बैंक्स को प्राइवेटाइज करने की ज़रूरत है, क्योंकि सिनेरियो जो है वो चेंज हो चुका है।
Privatization होगा, लेकिन सिनेरियो अब चेंज हो चुका है, तो एक नई लिस्ट, फ्रेश कमेटी बिठाई जाएगी, फ्रेश लिस्ट तैयार की जाएगी कि कौन-कौन से बैंकों को प्राइवेटाइज किया जाएगा, किस किस को प्राइवेटाइज करना चाहिए। और इस टॉपिक पर आपके क्या व्यूज़ हैं कि बैंकों को प्राइवेटाइज करना चाहिए या नहीं प्राइवेटाइज करना चाहिए, उनके फ़ायदे क्या हैं और नुकसान क्या हैं, आप हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। So I hope you guys like the video. ऐसे ही वीडियो कंटेंट्स के लिए आप हमारे चैनल helloscholar को सब्सक्राइब करें and follow for more. Thank you everyone.